हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू नव जीवन एक नहीरा पिछले वीडियो में मैं अपने इस चैनल पे 69 BPSC का स्लेबस मैंने डिसकस कर लिया था उसके बाद मैंने बुक लिस्ट भी सेयर किया है तो अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाके पहले वो वीडि 69 BPSC पिल्डिम्स का एक्जाम में भी सेप्टेंबर अक्टूबर तक हो जाएगा क्योंकि उसकी नोटिफिकेशन जून तक आने की संभावना है तो नोटिफिकेशन से 3-4 महिने बाद तक एक्जाम ले लिया जाएगा तो अगर हम लोग एक एसम्शन करके लेके चलें क्यो के पास जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रेल, माई, जुन, जुलाई, अगस, सब्टेंबर तो यही टोटल 6-7-8 मंथ आपके पास बचते हैं तो प्रिपरेशन के लिए आप अगर अभी से नहीं लगते हैं तो आप 69 वी एक्जाम नहीं दे पाएंगे, स्लेबस बहुत किस तरह से अपने जनवरी to October को पुरा डिवाइड कर लेना है ताकि आप अच्छे तरीके से strategy के साथ पढ़ाई करें अगर strategy नहीं होगी आपके पास plan नहीं होगा तो आप फिर किसी भी एक्जाम को crack नहीं कर सकते हैं अगर आपके पास plan होगा तो आप बिल्कुल उसे follow करत ले हुए crack नहीं तो उस एक्जाम तक आप जरूर पहुँच जाएंगे जहां पर उसकी एक cut off की level है so cut off level तक पहुचने के लिए मेरे पूरे वीडियो को जरूर देखें इन्दा केस पहली बार आप आए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को subscribe कर लें तो वीडियो को start करते है जन्वरी से लेके अक्टूबर को पूरा डिवाइट कर लें copy pen लेके लिख लें मैं हर वीडियो में कहती हूं कि copy pen क्यूंकि copy pen से आपके mind का बात mind में नहीं रह जाता है जब आप note करते हैं तो वो बिलकुल आपके life में उतरने लगता है और जब copy को note करने के बाद आप उस से follow करते हैं तभी आप उसे अपने life में include कर सकते हैं तो जन्वरी का जैसे महीना है अभी 15 दिन बचे हुए है 15 जन्वरी से लेके 31 जन्वरी तक तो कुछ दिन दो तीन दिन आप syllabus को दे syllabus को आप लिखे note down करें और books वगरा ले लें 15 तारिक के बाद से लेके आप 30 तारिक त लेंगवेज में बताया है जो आपको समझ में आएगा तो आप ancient और medieval history और एक subject बिल्कुल current affairs जो की करना ही जरूरी है एक साल का current affairs आता है exam में तो अभी से जन्वरी से आपको अक्टूबर नौंबर तक इससे पहले भी नौंबर दिसंबर से आएगा exam में अगर अक्टूब का date जैसा हो जून के बाद आपको पता चल जाएगा तो आप उसके according follow करें बट अभी से आप दो subject लेके हर महीने चलेंगे जन्वरी का महीना आप ancient medieval history करेंगे 11-12th NCRT से और साथ में current affairs का एक magazine monthly magazine लेके चलेंगे तो दो book बहुत ज्यादा नहीं है friend मैं अपने next video में ये भी बताऊंगी कि आप monthly कैसे divide करें ये तो पूरा yearly का plan है कि अभी से लेके exam तक कैसे करें क्योंकि एक वीडियो में सब कुछ बताना possible नहीं होता है तो वीडियो को next video में आप जरूर देखेंगे तो जन्वरी का महीना ancient medieval और current affairs फरवरी में चलते हैं हम फरवरी में जब आपको पढ़ने की थोड़ी habit हो जाएगी तो आप बिहार का book जरूर पढ़ें बिहार का book पढ़ने से होगा कि आपको एक knowledge होने लगेगा कि exam में बिहार से related क्या क्या question आते हैं तो ये सब को आपको पढ़ने से पहले previous year question का book जरूर रखना है previous year question के book से आप पहले देख लेंगे कि किस तरह का question आ रहा है और मैं उसके बार में बताऊंगी कि previous year question book का use कैसे करना है जैसे मैंने किया है वो मैं एक वीडियो उसके लिए भी लेके आऊंगी तो second month जो होगा फरवरी का महीना जो होगा उसमें आप एक भिहार special और एक subject पॉलिटी ले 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 लेके चाप् में आपको पढ़ने की दिविद्र हैबिट हो जाएगी तो current affairs तो साथ साथ चलता ही रहेगा क्योंकि newspaper और monthly magazine हर महीने आती है तो उसको आपको खत्म करना है तो बिहार special, polity और current affairs फिर ये हो जाएंगे March जब आए तो March में आपको science lucent से करना है और economics तब तक budget आजाएगा, economic survey आजाएगा March में तो आप अराम से economics और science और current affairs ये तीन subject लेके चलेंगे फिर April की बात करते हैं और April में तब जाके आप spectrum को start करें क्योंकि आपने ancient और medieval पढ़ लिया था, कुछ आपको बिहार का knowledge हो चुका होगा अब तक और कुछ आपने lucent से पढ़ा होगा तो आप spectrum से बिल्कुल history का, modern history का सारा चीज पढ़ेंगे और इस महीने आप history को देंगे spectrum इतना छोटा book नहीं है कि आपका एक महीने में cover हो जाएगा तो अगले महीने भी spectrum को देना है साथ साथ एक छोटे subject geography को ले ले और current affairs तो ये subject हो गया फिर next month और फिर आजाएगा जून का महीना जून में आप बचे हुए history जो चल रहा है बिहार और current affairs और भी मतलब जो बचे हुए subject है सबको एक साथ जो आपका बचा हुआ portion होगा उसे करने तो जून तक notification आपका आ जाएगा एक्जाम का और उसके बाद आपकी start होगी सारे subject की revision तो जुलाई अगस सेप्टेंबर अक्टूबर चार महिने आपको revision बिलकुल करना है क्योंकि पढ़ाई से ज़्यादा जरूरी है revision फिर उसके बाद मैं बताऊंगे आपको जुलाई अगस सेप्टेंबर अक्टूबर में कौन-कौन से book revision के लिए लेने चाहिए क्योंकि ये book तो आपको basic और standard concept clear कर देगा history का, geography का, science का और इस सारे books के objective book फिर हम लोग start करेंगे जुलाई से तो ये था friend एक map, strategy कह सकते हैं, एक road map जैसे बनता है उसी तरीके से एक plan है जो कि आप plan 69 के लिए बना ले और इसे copy पे note कर ले कि जनवरी में मुझे 15 जनवरी से 31 जनवरी तक ये करना है था कि आप धीरे-धीरे करके इसे complete करें, ancient, medieval और current affairs से सुरू करें So thank you friends